Hey hello everybody, welcome back with a new video. मैं अरविंद सिंह एक बार फिर से आप सबका स्वागत करता हूं हम सबके यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Technical Avi. गाइज आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं फॉलोइंग द ट्रेंड स्ट्रेटजी। बहुत ही अच्छी स्ट्रेटजी है, मार्केट के अकॉर्डिंगली अच्छी वर्क कर रही है। वीडियो में आपको एक एक चीज मैं बताने वाला हूं कैसे आप इसे अप्लाई कर सकते हो, आप कॉन्फर्मेशन कैसे ले सकते हो बाय एंड सेल सिग्नल्स के लिए, और आपको सिग्नल कैसे मिलेंगे, सारी चीजें वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। अगर वीडियो को पूरा समझना है तो लास्ट तक जरूर देखना, मिस मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइज आप हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे और Olymp trade के पोर्टल पे लाइव अकाउंट से मैं लॉग इन हूँ। चलिए ट्रेड्स के बारे में डिस्कस करते हैं। कुछ ट्रेड्स जो पर्टिकुलर स्ट्रैटेजी जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं उसके बेसिस पे मैंने लिया था। तो यहाँ पे आप देखेंगे 24 सितंबर को जितनी भी ट्रेड्स ली गई थी सारी की सारी इसी एक स्ट्रैटेजी की हेल्प से ली गई थी। क्योंकि यार मैं काफ़ी स्ट्रैटेजीज टेस्ट करता रहता हूँ ना, तो मिक्सअप नहीं करना चाहता, इसलिए मैंने ज़्यादा ट्रेड्स नहीं लिया। 11 ट्रेड्स मैंने लिया जिसमें से ओवरऑल रिजल्ट निकला था 8 आईटीएम और 3 ओटीएम, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। और जो ओटीएम निकला उसको भी मैंने कवर कर लिया था $200 की ट्रेड लेके, यानी $100 की आईटीएम होने पे मैंने $200 की ट्रेड लिया। तो जो प्रोबेबली लॉस हुआ था उसका प्रॉफिट में कन्वर्जन हो चुका है। चलिए स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते हैं स्ट्रैटेजी को। उससे पहले बता देता हूं यार, एक स्ट्रैटेजी बनाने के लिए बहुत मेहनत लगती है, बहुत रिसर्च लगती है, तो यार आप लोग प्यार दे दिया करो लाइक कमेंट एंड शेयर करके। तो गाइज ये जो स्ट्रैटेजी है बेसिकली इसे आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ऑफकोर्स आप मोबाइल में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। मेजोरिटी ऑफ यूजर्स जो है वो मोबाइल फ़ोन यूज़ करते हैं, तो आप मोबाइल में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, बेसिकली तीन अलग अलग इंडिकेटर्स लगेंगे। सबसे पहले हम जाते हैं बॉलिंजर बैंड पे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, देखेंगे ए जैसा आ, कुछ आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है बॉलिंजर बैंड जो कि ऑलरेडी मैंने अप्लाई की हुई है। ठीक है, जैसे आपको यहाँ पे बॉलिंजर बैंड मिल जाता है, एक काम करता हूँ मैं इसे हटा देता हूँ और उसके बाद हम फ्रेश से स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम जाते हैं बॉलिंजर बैंड पे। इसे मैं बाय डिफ़ॉल्ट रखूँगा, यानी कि 20 एंड 2, दैट्स it. मतलब इसमें मुझे कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है। फिर मैं ईएमए पे क्लिक करूँगा और ईएमए पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखेंगे आप ईएमए ऐड हो गया है। हालांकि मुझे सिर्फ एक ही ईएमए की ज़रूरत है फ़िलहाल, लेकिन इसका जो पीरियड है उसे मैं चेंज करूंगा, उसे करूंगा 200। देखिए ध्यान से सुनना है, हर एक इंडिकेटर का इंपॉर्टेंस आपको समझ आएगा वीडियो के अंदर, स्किप मत करना। वीडियो बहुत मेहनत के बाद बनी है तो यार पूरी देखना फर्स्ट ऑफ ऑल, और इंपॉर्टेंट कितनी होने वाली है ये आपको पता लगेगा जब आप वीडियो को पूरी देख लेंगे। तो 200 यहाँ पे हमें ईएमए यानी मूविंग एवरेज का टाइम पीरियड सेलेक्ट कर लेना है।
उसके बाद जो थर्ड हमारा आता है सिंथेटिक इंडिकेटर, ठीक है, इस पर मैंने क्लिक किया और इसे भी मैं बाय डिफ़ॉल्ट रखने वाला हूँ, कोई भी चेंजेस नहीं है। इसका जो टाइम पीरियड है यानी कि जो है 14, इसको मैं कोई चेंजेस नहीं करने वाला हूँ। ओवर सोल्ड और ओवर बॉट की कंडीशन 20 एंड 80 रहने वाली है। चलिए मैं स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करता हूं कि क्या-क्या चीज़ों की यहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ेगी कॉन्फर्मेशन के लिए। हल्का सा वीडियो लंबा हो सकता है लेकिन बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि ये जो स्ट्रैटेजी है बहुत टेक्निकल टर्म्स इन्वॉल्व रखते हैं, लेकिन आपको पता है हमारा जो चैनल है हमेशा आसान भाषा में समझाने के लिए जाना जाता है। कोशिश करता रहता हूँ किसी भी तरीके से trading को आपके लिए आसान करूँ धीरे धीरे करके। हालांकि आपको भी पता है एकदम से पॉसिबल नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे ज़रूर होगा। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं सिंथेटिक ऑक्सीलेटर की। तो यहाँ पे आप दो कंडीशंस देख पा रहे हैं, 20 एंड 80, यानी कि जो ग्रीन में 20 है और रेड में 80 है, इसको मैं बोल रहा हूँ। तो यहाँ पे दो कंडीशंस बनती है, पहली ओवरबॉट और दूसरी ओवरसोल्ड। ओवरबॉट मतलब अगर आपकी ये जो लाइंस हैं ट्रेंड लाइन, ये क्रॉस कर देती है, देखिए यहाँ पे क्रॉस किया था इस ऊपर की रेड लाइन को, यानी कि 80 के लेवल को, इसका मतलब होता है मार्केट की जो कंडीशन है वो ओवरबॉट चल रही है, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ 20 की लेवल पे, यानी कि ये 20 के लेवल को क्रॉस करके नीचे आ जाता है मार्केट, तो इसका मतलब होता है ओवरसोल्ड कंडीशन, ठीक है। यहाँ पे सिंथेटिक ऑक्सीलेटर की कंडीशंस मैंने आपको समझा दी है, ठीक है, overbought and oversold, that's it. अब आते हैं ईएमए की कंडीशन पे, यानी कि मूविंग एवरेज। तो मूविंग एवरेज हमने 200 सेलेक्ट किया हुआ है, उसका क्या रीजन है? देखिए सिंपल सी बात है, ये मूविंग एवरेज की लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपकी कैंडल्स इस 200 की लाइन के लेवल के ऊपर फॉर्म हो रही है, इसका मतलब मार्केट में कौन सा ट्रेंड चल रहा है? हाँ भाई आप समझ गए, अप ट्रेंड चल रहा है, अपवर्ड ट्रेंड चल रहा है। तो हमें जो सिग्नल्स लेने हैं वो सिर्फ अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लेने हैं। अगर इस लाइन के नीचे मार्केट जाता है, मतलब हमें जो सिग्नल लेने हैं वो डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए लेने हैं। लेकिन भाई इसमें भी ट्रिक है, क्या? ध्यान से सुनना भाई, ध्यान से, क्यों? क्योंकि बहुत इंटरेस्टिंग चीज आने वाली है अभी। आपको कॉन्फर्मेशन कैसे मिलेगा? 5 मिनट के सिग्नल आपको लेने हैं और अगर 80% की एक्यूरेसी चाहिए, जैसा कि मैंने आपको दिखाया हुआ है थंबनेल के ऊपर, तो आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा कॉन्फर्मेशन के लिए। एक ही मिनट में यहाँ पे आपको सिग्नल नहीं मिलने वाले हैं, यहाँ पे आपको वेट करना पड़ेगा भाई, ठीक है। लेकिन सिग्नल की जो स्ट्रेंथ होगी ना वो अच्छी होगी, ठीक है। आ, एक और चीज मैंने लिखी है थंबनेल के ऊपर, फॉलोइंग द ट्रेंड strategy. चलिए अब बात कर लेते हैं बॉलिंजर बैंड के कॉन्फर्मेशन की, कि हमने ये बॉलिंजर बैंड क्यों यूज़ किया है और इसका क्या काम है इस स्ट्रैटेजी के अंदर। तो भाई सिंपल सी बात है, आपके ये दो बॉर्डर देख पा रहे हैं आप, एक अपर बॉर्डर है एक लोअर बॉर्डर है। तो हमें कंफर्मेशन कैसे मिलेगी? अगर हमें लोअर सिग्नल चाहिए, मतलब डाउनवर्ड ट्रेंड के लिए सिग्नल चाहिए, तो आपकी जो कैंडल है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं इस कैंडल का एग्जांपल लेता हूं, ठीक है, तो आपकी जो कैंडल है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में फॉर्म होनी चाहिए और ख़त्म भी होनी चाहिए। मतलब थोड़ा सा और आसान भाषा में आपको समझाता हूँ, जैसे कि देखिए ग्रीन कलर की कैंडल है, अब नेक्स्ट कैंडल रेड कलर की बननी चाहिए। अगर बनती है और वो ये जो ऊपर का जो बॉर्डर है उसको क्रॉस करके नीचे क्लोज हो जाती है, मतलब हमें इससे मतलब नहीं है कि वो स्टार्ट कहाँ से हो रही है, लेकिन हमें ये मतलब है कि वो नीचे क्लोज होनी चाहिए। अगर रेड कैंडल है ऑफकोर्स वो नीचे ही क्लोज होगी, लेकिन अगर वो नहीं होती है इस लाइन से नीचे क्लोज तो हमें डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड नहीं लेनी है। अब इस कंडीशन में बात करते हैं। देखिए अब मैं 100% कन्फर्मेशन की बात नहीं कर रहा हूँ, 80% कन्फर्मेशन की बात कर रहा हूँ। दिमाग में ये बात आप ज़रूर याद रख लेना। तो यहाँ पे जैसे ही मैं देखता हूँ इस कैंडल को, तो ये कैंडल नीचे ज़रूर फॉर्म हुआ है, ठीक है, है ना। अब हमें एक कंफर्मेशन मिल गया है बॉलिंजर बैंड की तरफ से। अब हम जाएंगे दूसरे कॉन्फर्मेशन के लिए, यानी कि ईएमए के लिए। ईएमए का जो लेवल है उसके ऊपर हमें मिलता है हमारा ग्राफ, यानी कि हमारी कैंडल्स। इसका मतलब साफ है हमें जो ट्रेड लेनी है वो अपवर्ड ट्रेंड्स के लिए लेनी है, ठीक है। मतलब हम फॉलो कर रहे हैं ट्रेंड्स को, जस्ट दिमाग पे जोर डालना है। थोड़ा सा थ्योरी जैसा लगेगा लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है, क्योंकि ये जो इंडिकेटर्स का कॉम्बिनेशन है बहुत अच्छा वर्क कर रहा है। तो चलिए आगे करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक कॉन्फर्मेशन मिला और दूसरा कॉन्फर्मेशन हमें ये कहता है कि मार्केट अपवर्ड ट्रेंड्स पे है। तो इसका मतलब है हमारी स्ट्रेटजी गलत हो गई भाई यहाँ पे, क्योंकि हमें जो सिग्नल मिला है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए मिला है और हमारा ट्रेंड अपवर्ड डायरेक्शन में शो कर रहा है। तो इस कंडीशन में हमें क्या करना है, इस कंडीशन में हमें जो ट्रेड लेनी है वो अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लेनी है। अब कैसे लेनी है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए अपवर्ड डायरेक्शन के लिए लेने के लिए हम थोड़ा सा ग्राफ को पीछे करते हैं। सो गाइज जो करेंसी पेयर हमने सेलेक्ट किया हुआ था उस पर खासा कंफर्मेशन नहीं था, तो मैंने करेंसी पेयर ही चेंज कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ अपवर्ड ट्रेंड के सिग्नल। तो देखिए गाइज फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे आपको दो तरह के सिग्नल मिलेंगे, ऑफ कोर्स अपवर्ड और डाउनवर्ड। सबसे पहले बात करते हैं अपवर्ड ट्रेंड के कॉन्फर्मेशन की। तो फर्स्ट कॉन्फर्मेशन हमें मिलेगा बॉलिंजर बैंड की तरफ से। तो बॉलिंजर बैंड में आप देखेंगे सबसे पहले ध्यान रखना है अपवर्ड ट्रेंड के लिए ना, अपवर्ड ट्रेंड के लिए क्या करना है आपको, जैसे ही रेड कलर की कैंडल आपको दिखेंगे ना, इनको छोड़ देना है। जैसे आपकी कोई ग्रीन कलर की कैंडल दिखती है, मैं जूम करके आपको दिखाता हूं, जैसे कोई ग्रीन कलर की आपको कैंडल दिखती है और वो नीचे की लाइन को क्रॉस करके ऊपर क्लोज होती है, देखिए यहां पे क्लोज हो गई, तो हमें मिल चुका है first confirmation. Second confirmation EMA की तरफ से, अगर इसके ऊपर कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं, मतलब सीधी सी बात है हमें लेना है अपवर्ड डायरेक्शन में ट्रेड। और थर्ड कॉन्फर्मेशन हमें मिलेगा ऑक्सीलेटर की तरफ से। देखिए ऑक्सीलेटर होना चाहिए ओवरसोल्ड की कंडीशन पे। देखिए ओवरसोल्ड का मतलब है 20 का जो लेवल है उससे नीचे होना चाहिए ट्रेंड लाइन। अब अगर मैं इस पर्टिकुलर सिचुएशन की बात करता हूं तो यहां पे देखेंगे दोनों की दोनों लाइन ट्रेंड लाइन नीचे है, ठीक है, यानी कि ओवरसोल्ड कंडीशन बन रहा है। तो यहां पे इस कैंडल की क्लोजिंग पे, यानी यहां पे इस कैंडल की क्लोजिंग पे मुझे ट्रेड लेनी है 5 मिनट्स के लिए अपवर्ड डायरेक्शन पे। 1 2 3 4 5 प्रोबेबली या तो ड्रॉ होगा या विन करेंगे, मतलब अभी की सिचुएशन में, यानी इस ट्रेड इस कैंडल पे अगर हमने ट्रेड लिया होता तो ठीक है। तो ये कंडीशन बनती है ओवर सोल्ड की, यानी कि अपवर्ड सिग्नल की, यानी कि अगर आपको ट्रेड लेनी है अपवर्ड डायरेक्शन में। अब देखिए, अब कंडीशन तो यहाँ पे भी बनती है, अगर आप सेम इसी को ही उल्टा कर दो तो वो डाउनवर्ड डायरेक्शन के सिग्नल के लिए बन जाएगा। देखिए अपवर्ड डायरेक्शन की हमने ट्रेड ले लिया, अब यहाँ पे क्या, कहाँ पे कौन सी ऐसी जगह है जहाँ पे हमें ट्रेड नहीं लेना है उसके बारे में डिस्कस करता हूँ। देखिए हमें चार्ट में मिल जाएगा, हाँ ये देखिए ये कंडीशन हमें मिलती है, इस कंडीशन पे भी ले सकते हैं ट्रेड, क्योंकि यहाँ भी ओवरसोल्ड की कंडीशन बन रही है। देखेंगे दोनों की दोनों लाइंस जो है ट्रेंड लाइन वो नीचे है, यानी कि 20 के लेवल के नीचे है। तो यहाँ पे भी अगर हम ट्रेड लेंगे 5 मिनट्स की इस पर्टिकुलर कैंडल पे, यानी कि क्लोजिंग पे, यानी कि इस कैंडल की स्टार्टिंग पे, तो 1 2 3 4 5 ऑफकोर्स हम विन करते हैं। ठीक है, अब कौन सी ऐसी कंडीशन है जहां पे हमें ट्रेड नहीं लेना है, वो ये रही कंडीशन। देखिए यहाँ पे भी सेम ऐसी कंडीशन बनती है, दो रेड कलर की कैंडल आपको मिली, उसके बाद एक कैंडल आपको मिलती है ग्रीन कलर की, जिसकी ओपनिंग तो पता नहीं कहाँ से हुई है, लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर हो रहा है। ठीक है, जैसा कि मैंने आपको बताया। तो यहाँ पे आप नीचे देखेंगे, नीचे देखा आपने, इसको नीचे जाके देखो तो यहाँ पे आपका सिंथेटिक इंडिकेटर क्या बोलता है, ऑक्सीलेटर, कि इसके बीच में है लेवल में। तो यहाँ पे हमारे पास ज़्यादा कॉन्फर्मेशन नहीं है, तो इस पर्टिकुलर कैंडल पे हमें ट्रेड नहीं लेनी है। ठीक है, प्रोबेबली देखो अगर यहाँ पे आप लेते तो विन करते, लेकिन नहीं लेनी है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा कॉन्फर्मेशन के लिए जाते हो 80% के लिए, तो आपको ये कंडीशन मिलती है जहाँ पे आपको ट्रेड नहीं लेनी है। ठीक है, अब मैं बात कर लेता हूँ दूसरी सिचुएशन की हमारे, यानी कि हमने बाय सिग्नल तो ले लिया है, अब हम बात करेंगे सेल सिग्नल की। तो मैं ग्राफ को थोड़ा सा आगे लेके चलता हूँ और सेल सिग्नल के लिए आपको बताता हूँ आपको क्या करना है, किस तरीके से आप कॉन्फर्मेशन ले सकते हो। चलिए, तो यहाँ पे फिलहाल कोई ऐसी कंडीशन नहीं मिल रही है, तो मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूँ ग्राफ को, आ, कोई बेटर कंडीशन हमें मिल जाए। उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा वीडियो में कि कौन सी ऐसी कॉन्फर्मेशन मिलेगी आपको जहां पे आपको ट्रेड लेनी ही नहीं है। मतलब एक कंडीशन यहाँ पे ऐसी भी आती है जहां पे आपको ट्रेड नहीं लेनी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा वीडियो के अंदर। देखिए ये सिचुएशन बहुत अच्छी सिचुएशन है और इसको मैं डिस्क्राइब करता हूं। देखिए यहाँ पे हमारे पास जो EMA 200 की येलो कलर की ट्रेंड लाइन है, इससे नीचे होनी चाहिए फॉर्मेशन ऑफ कैंडल। तो कैंडल्स का जो फॉर्मेशन है वो अगर इस लाइन से नीचे होता है तो हमें साफ क्लियर है कि हमें डाउनवर्ड डायरेक्शन के ही सिग्नल्स लेने हैं, मतलब ट्रेंड जो है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। यहाँ पे इस कंडीशन में हमें अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड नहीं लेनी है। मतलब अगर कोई बोलेगा कि देखिए यहाँ पे रेड कलर की कैंडल फॉर्म हुई, ग्रीन कलर की हुई उसके बाद, तो क्या मैं अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड ले लूं, लेकिन यहाँ पे मेरे को कंफर्मेशन नहीं मिला, अगर यहाँ पे भी मिल जाता लकीली, तो क्या मैं अपवर्ड डायरेक्शन के लिए ट्रेड ले लूं? नहीं लेनी है। क्यों? क्योंकि हमें EMA डायरेक्टली इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट का जो ट्रेंड है वो डाउनवर्ड है अभी। तो डाउनवर्ड ट्रेंड में क्या करना है, आपको ट्रेड नहीं लेनी है अपवर्ड डायरेक्शन के लिए। डाउनवर्ड में है तो आपको डाउनवर्ड के लिए ही ट्रेड लेनी है। डोंट वरी, अगर ये आप लोगों के सर के ऊपर से जा रहा है, बहुत लोगों के जा रहा होगा, तो मैं इन दी एंड एक ब्रीफ दे दूंगा जिसमें आप सारी चीजें समझ जाएंगे। चलिए सिग्नल कैसे लेना है डाउनवर्ड डायरेक्शन का, तो यहां पे भी आपको तीन चीजें देखनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल EMA, चलिए EMA ऊपर चल रहा है। सेकंड देखनी है कि हमारी जो ग्रीन कलर की कैंडल बनी है उसके बाद हमारी कोई भी रेड कलर की अगर कैंडल बनती है जिसकी ओपनिंग कहीं से भी हो डजेंट मैटर, लेकिन उसकी क्लोजिंग हमारी अपर ट्रेंड लाइन से नीचे होनी चाहिए। अब इस कैंडल की बात करते हैं, इसकी क्लोजिंग कहाँ हुई है भैया? यहाँ पे हुई है। ओपनिंग ऊपर हुई थी, हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन अगर क्लोजिंग इसकी नीचे होती है तो मतलब साफ है हमें ट्रेड लेनी है डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए। लेकिन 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 यहाँ पे हमें एक और कॉन्फर्मेशन चाहिए, वो चाहिए सिंथेटिक इंडिकेटर यानी ऑक्सीलेटर के साथ। यहाँ पे आप इस पर्टिकुलर लाइन पे देखेंगे, यानी यहाँ पे इस पर्टिकुलर लाइन पे तो हमारा ब्लू कलर का ट्रेंड लाइन अपर है, यानी कि ओवरबॉट कंडीशन में है, और रेड कलर का जो लाइन है वो भी ऑलमोस्ट ओवरबॉट कंडीशन पे है। तो ऐसी सिचुएशन में हम रिस्क ले सकते हैं डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए। अगर ये थोड़ा सा और ऊपर होता तो हमें थोड़ा ज़्यादा कॉन्फर्मेशन मिलता, लेकिन ठीक है इतने में चलता है यार। तो यहाँ पे अगर मैं ट्रेड लेता हूँ नेक्स्ट फाइव मिनट्स के लिए डाउनवर्ड ट्रेंड के लिए, यानी डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए, तो वन टू थ्री फोर फाइव हम जीत जाते। अब कुछ लोग ये भी कहेंगे इस सिचुएशन में देखेंगे, यहाँ पे ध्यान से सुनना यार, देखेंगे ये ग्रीन कलर का जो कैंडल फॉर्म हुआ है वो फॉर्म तो कहीं से भी हुआ हो, लेकिन एंड क्या हुआ है, इस ट्रेंड लाइन के ऊपर हुआ है, ठीक है। और अब नीचे देखेंगे तो ओवर सोल्ड की कंडीशन भी है, लेकिन हमारी जो ट्रेंड लाइन है वो क्या कह रही है, उसके नीचे फॉर्मेशन हो रहा है कैंडल्स का, तो हमें ट्रेड नहीं लेनी है। देखेंगे आप डेफिनेटली आप विन करते, लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हो तो आप लो, बट मैं नहीं सजेस्ट करूंगा आपको कि इतनी रिस्क लेने की जरूरत है। अगर आप कॉन्फर्मेशन चाहते हो, अच्छी ट्रेड विन करना चाहते हो, तो आपको जो मैंने बताया वही अप्लाई करना है। डाउनवर्ड ट्रेंड के अगर आपको सिग्नल मिलते हैं तो डाउनवर्ड डायरेक्शन में ही आपको ट्रेड लेनी है। अगर अपवर्ड के सिग्नल मिलते हैं तो आपको अपवर्ड के लिए ही लेनी है। तीन कॉन्फर्मेशन मैंने आपको बताई है, तीनों कॉन्फर्मेशन होने के बाद ही ईएमए, सिंथेटिक इंडिकेटर और ये जो बॉलिंजर बैंड है, अगर तीनों का कॉन्फर्मेशन आपको मिलता है तो ही ट्रेड लेनी है, अदरवाइज नहीं लेनी है। इस सिचुएशन में आपको अपवर्ड ट्रेंड की ट्रेड लेनी है, मतलब इस सिचुएशन में आपको अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड लेनी है। और अब एक सिचुएशन में ऐसी डिस्कस करता हूं आप लोगों से जहां पे आपको ट्रेड लेनी ही नहीं है, वो बता देता हूं। जब भी आपकी ये येलो कलर की ट्रेंड लाइन यानी कि EMA 200 इस पूरे ग्राफ के यानी कि आपके कैंडल फॉर्मेशन के बीच में आता है, यानी बॉलिंजर बैंड के बीच में आता है, इसी कंडीशन में आपको ट्रेड नहीं लेनी है। चाहे कोई भी आपको कन्फर्मेशन मिले तो आपको ट्रेड नहीं लेनी है। इस सिचुएशन में हम कुछ नहीं बता सकते, देखेंगे ये ये जो सिचुएशन है यहाँ पे हम कुछ भी नहीं बता सकते कि ग्राफ कहाँ जाने वाला है, यानी कौन सा ट्रेंड चल रहा है। फॉलोइंग द ट्रेंड स्ट्रेटजी का क्या मतलब है, हम ट्रेंड को फॉलो करेंगे। अगर डाउनवर्ड है तो डाउनवर्ड की सिग्नल लेंगे, अगर अपवर्ड है तो अपवर्ड का सिग्नल लेंगे, लेकिन यहाँ पे हमारे रूल को ब्रेक नहीं करेंगे। अगर बीच में ये आपको लाइन मिलती है, मतलब ट्रेंड का कुछ भी भरोसा नहीं है, उस टाइम पे हमें स्किप करनी है हमारी trading, ठीक है, फॉर सम टाइम। देखेंगे अभी भी इस पर्टिकुलर पेयर पे हमें ट्रेड नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि अभी देखेंगे तो यार सिंथेटिक ऑक्सीलेटर भी मिडल में है, यानी कि ये भी कोई कंफर्मेशन नहीं दे रहा है, हमारा ईएमए भी मिडल में है, बॉलिंजर भी कुछ खास कंफर्मेशन नहीं दे रहा है, तो इस सिचुएशन में आपको ट्रेड नहीं लेनी है। फिलहाल कोई सिग्नल नहीं मिल रहा है, अदरवाइज मैं आपको लाइव ट्रेड करके दिखा देता। आ, तो यार ब्रीफली मैंने समझाने की बात की थी लास्ट में, वो मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन एक चीज़ यार भाई की इतनी मेहनत के लिए अगर अभी भी वीडियो देख रहे हो, हैशटैग Technical Avi ज़रूर यूज़ करना कमेंट सेक्शन में, और कमेंट करके पूछना कुछ नहीं समझ आता है तो। और यार प्यार ज़रूर देना स्ट्रैटेजी को यूज़ करने के बाद अगर आपको प्रॉफिट होता है तो लाइक कमेंट एंड शेयर करके। तो गाइस सबसे पहले हमें अप्लाई करना है बॉलिंजर बैंड। जल्दी से समझा रहा हूँ भाई, वीडियो को कट मत करना, स्किप मत करना भाई, जल्दी से ब्रीफली समझ लो। बॉलिंजर बैंड को अप्लाई करना है बाय डिफॉल्ट। ईएमए आपको लेना है 200, कलर आप कोई भी चूज कर सकते हैं जो भी आप चाहें। सिंथेटिक ऑक्सीलेटर आपको एक ही रखना है, यानी बाय डिफॉल्ट रखना है, कोई चेंजेस नहीं करने हैं। ये 20 वाली जो कंडीशन होती है ओवर सोल्ड एंड ओवर बॉट की कंडीशन होती है 80। यहाँ पे हमें कॉन्फर्मेशन के लिए दो तरीके मिलेंगे, बाय एंड सेल। तो सबसे पहले आपको ये ट्रेंड लाइन देखनी है, यानी ईएमए देखना है। अगर हमारी जो कैंडल्स हैं वो नीचे फॉर्म होती हैं, इसके मतलब हमें जो ट्रेड लेनी है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन के लिए लेनी है। और फिर हमें देखना है सिंथेटिक ऑक्सीलेटर की वो ओवरसोल्ड की कंडीशन पे होना चाहिए, दोनों की दोनों लाइनें नीचे होनी चाहिए ग्रीन कलर की लाइन के, सिंपल सी बात है। और अगर सेम हमें लेना है अपवर्ड डायरेक्शन के लिए तो इसका उल्टा कर लो, मतलब यहाँ पे ये जो लाइन है ईएमए की, इससे ये कैंडल फॉर्मेशन ऊपर होना चाहिए, यानी कि अपवर्ड डायरेक्शन की ट्रेड के लिए। एंड ये जो आपको देख रहे हैं आप, ये होनी चाहिए हमारी ओवरबॉट की कंडीशन पे। That's it, ये ध्यान रखना है आपको। और उसके बाद आप यहाँ पे इस स्ट्रेटजी को यूज़ करके अच्छा फ़ायदा ले सकते हो। तो यार उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, यूज़ ज़रूर करोगे यार, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है। और वीडियो को लास्ट तक अगर आपने देखा है तो मुझे लगता है वर्थ रही होगी आप लोगों के लिए। एंड और एक्साइटिंग वीडियोस के लिए stay tuned with our channel and Telegram को ज़रूर ज्वाइन कर लेना यार। Thank you so much यार guys for watching this video till the end.